अस्सलाम वालेकुम students, hopefully all are doing well. Lecture number eight MGT 510 TAGUCHI laws और फंक्शन Quality Management क्या है हम डिस्कस करते हैं इसको। टोटल क्वालिटी पैराडाइम में जो है अडॉप्टिंग आर टी क्यू जब हम फ़िलासफ़ी को अडॉप्ट करते हैं तो उसके लिए कुछ ऑर्गेनाइजेशन में हमें चेंजेस करनी पड़ती हैं, जिसमें हमारे पास क्या चीज़ आ रही है, जिसमें हमारे पास आ रही हैं जी वैरायटी ऑफ अप्रोचेज़ हमें यूज़ करनी पड़ती हैं, डिज़ाइन, वर्क का प्रोसेस और कल्चर, ये चीज़ें हमें जो है वो चेंज करनी पड़ेंगी। और ऑर्गेनाइजेशन जो है जिस तरीके से काम कर रही है उसको अपने टूल्स सिक्स सिग्मास को यूज़ करते हुए आ, हमें <laughs> वो चेंज करने पड़ेंगे। बहरहाल सिक्स सिग्मास को जो है हम इस चैप्टर में डिस्कस नहीं करेंगे, नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं पैराडाइगम टोटल क्वालिटी का अकॉर्डिंग टू टगुची के Quality Management डिसिप्लिन के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे कहता है कि हमारे पास but we have not made necessary fundamental changes हमें नहीं करनी पड़ती प्रोसेस के अंदर, ताहम हम ईजी और टूल्स और टेक्निक्स यूज़ करते हैं ह्यूमन एटीट्यूड्स और बिहेवियर्स को इम्प्रूव करने के लिए, उनको चेंज करने के लिए। अदर्स कहते हैं अडॉप्ट करते हैं कुछ बिहेवियर ऑर्गेनाइजेशन के जिसमें वो कस्टमर फोकस कल्चर लाते हैं। एरर जो है उनसे प्रिवेंशन जो है वो ज़रूरी है, ये चीज़ें हम हाईलाइट कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग एरर प्रिवेंशन जो है क्वालिटी का design, fail to incorporate continuous improvement जो है एफर्ट्स में वो लानी है, ताकि स्टील जो दूसरी कंपनियाँ हैं वो प्रॉब्लम सॉल्विंग के ऊपर और continuous improvement के ऊपर काम कर रही हैं, लेकिन स्टील जो है उनका फोकस जो है वो फेल हो जाता है इंपॉर्टेंट टू द कस्टमर, जो कि कस्टमर इंपॉर्टेंट है बजाय इसके कि हम प्रॉब्लम सॉल्विंग और जस्ट इम्प्रूवमेंट्स पे काम करें। हमें कस्टमर को नहीं भूलना, customer is our first priority, यानी फोकस ऑन कस्टमर जो है ये हमारी पहली प्रायोरिटी होती है। तो कहता है ये तमाम चीज़ें जो हैं इससे हमें टोटल क्वालिटी जो है ये हमें ये तमाम चीज़ें प्रोवाइड करती हैं, जबकि ट्रेडिशनल ऑर्गेनाइजेशन में चीज़ें नहीं थी। देन फर्दर ही बात करते हैं कि हमारा सारा फोकस जो है क्वालिटी डिज़ाइन और इम्प्रूवमेंट के अलावा कस्टमर के होने के अलावा जो है हमने क्या करना है, हमारा स्टैटिकल जो टूल्स थे वो बिहेवियर चेंज और प्रॉब्लम सॉल्विंग ये शॉर्ट टर्म के लिए चलते हैं, जबकि टोटल क्वालिटी में हमें क्या चाहिए, हमें लॉन्ग टर्म एक रिलेशन जो है वो कस्टमर के साथ बिल्ड करना है और उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करनी पड़ती हैं। यहाँ पे हमारे पास जो चीज़ करने वाली है मैंने जस्ट वो हाईलाइट की है। आपने देखना है क्वालिटी गुरुज़ कौन है, उनके नेम देखने हैं। इनमें डेमिंग जर्न है, क्रॉसबे है, अशिकावा है और टुगाची है।
अच्छा ये ये तीन चार गुरुज़ हैं जिन्होंने इसमें काम किया और ये एम सी क्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसको हाईलाइट कर लें। इन्होंने जो भी काम किया वो अब हमारे मैनेजर्स जो हैं उनकी कॉपरेशन वर्ल्ड में जो है उन्होंने यानी इसकी बहुत ज़्यादा हेल्प की है और उनके ऊपर एक बहुत ही अच्छा जो है उनके लिए यानी कि आसानी हो गई है किसी भी organization में काम करना, उसको कंट्रोल करना अकॉर्डिंग टू their जो भी इन्होंने अपना इस पर वर्क किया, इनकी जो भी टूल्स जिन्होंने इन्होंने जो भी बिहेवियर टूल्स वगैरह हमें बताए उसके अकॉर्डिंग। सो नेक्स्ट हम डिफाइन करेंगे defining quality as a loss function, क्योंकि हम इस टॉपिक में बात कर रहे हैं टगुची की। टगुची जो था एक साइंटिस्ट था, यानी कि एक इसमें आप कह लें कि जिसने हमें management के हवाले से जो है हमारी हमें फ़िलासफ़ीज़ जो दी हैं वो उसके जो भी प्रोसीजर्स थे उसको हम डिस्कस करेंगे इसमें, इस लेक्चर में। और उसका जो प्रोसेस था टगुची का फंक्शन लूज इंक्रीज फंक्शन में वेरिएशन, वो ग्राफ डिस्कस करेंगे। डिमिंग की जो management पॉलिसी फ़िलासफ़ी थी वो देखनी है हमने। उसके बाद इसने जो भी हमें लॉस फंक्शन बताए वो देखना है। रोबस्ट डिज़ाइन भी इसको कहते हैं हम लोग इसी फंक्शन को। तो इतना जी हमारा लेक्चर नंबर है एट। अभी तक अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल नहीं subscribe किया तो subscribe कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दें फॉर मोर अपडेट्स। जी तो हम स्टार्ट करते हैं defining quality as a loss function. जी तो इसमें कहते हैं कि बेसिकली टगुची जो है उसने 1986 में ये सजेस्ट किया कि जो इंक्रीजिंग लॉस है, लॉस जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा प्रोड्यूसर के लिए जब कस्टमर, सोसाइटी और इससे एसोसिएटेड चीज़ें जो हैं उनके अंदर वेरिएबिलिटी आएगी, यानी वो वेरिएबल में चेंजेस आ रहे हैं। और डेविएशन जो होगा हमारे किसी भी वैल्यू जो है उसकी एक आइडियल जो स्टेट है उसमें डेविएशन आएगी ऑटोमेटिकली। जब भी सोसाइटी में या कस्टमर के, के अकॉर्डिंग कोई भी चीज़ चेंज हो जाती है, सोसाइटी में वेरिएबल्स आए जो हैं वो हो रही हैं, वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं, तो it's mean कि लूज़ जो है वो हमारा इंक्रीज़ होगा, हमें ज़्यादा घाटे में जाना पड़ेगा। This relationship variability can be expressed as a loss function. इसको हम लॉस फंक्शन के तौर पे जो है रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे, ग्राइंडिंग ऑपरेशन सी के थ्रू। यानी एक अब यहाँ पे आइडियल स्टेट्स क्या है, फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं कि हमारे पास एक कंपनी है जो कि कुकीज़ जो है वो बना रही है और उसने जो है दो कप आटा लेना था कुकीज़ बनाने के लिए, जबकि गलती से उसमें चार कप आटा ऐड हो गया, तो मतलब कि उसने वो वाली क्वालिटी, उसने बाकी प्रोडक्ट्स, बाकी तमाम चीज़ें जो हैं वो उसकी जो भी बैलेंस अमाउंट थी उसमें उसने डाली, लेकिन उसका फ्लोर जो है वो ज़्यादा हो गया। तो उसकी वजह से आप देखें कि वो ओवरऑल कुकी की वो प्रोग्रेस, वो आउटपुट नहीं आएगी जो उसकी पहले आनी थी आइडियल स्टेट में। So this is called the, यहाँ पे हमारे पास जो है इस चीज़ को उन्होंने कहा है कि ये कस्टमर के साथ यानी कि डायरेक्टली लिंक कर रही हैं और यहाँ पे डेविएशन आएगी।
So greater the variability deviation from the target the greater the loss will be. जितनी ज़्यादा चेंजिंग्स आएंगे, जितनी ज़्यादा वेरिएबिलिटी होगी, उतनी ही ज़्यादा हमारे पास लॉस करने के, हमारे नुकसानात के चांसेस ज़्यादा हैं। ट्रेडिशनल स्पेसिफिकेशन में जो है हम लोग मैन्युफैक्चरिंग जो है उसके लिए क्वालिटी डिफाइन करते हैं, कन्फर्मिटी होती है, अपर लोअर स्पेसिफिकेशन की लिमिट होती है, यानी कि एक जो लिमिट है उसको हमने भूलना नहीं है, हमने उसके ऊपर उसके अंदर रहते हुए प्रॉपर काम करना है। सेकेंडली यहाँ पे उन्होंने हमें एक ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चर की एग्जांपल दी है, जिसने कहा है कि हमारे पास अगर रॉड जो है हम बना रहे हैं, इंजीनियरिंग कंपनी रॉड बना रही है, सिक्स इंचज़ जो है पर रॉड की जो है वो हमारे पास लेंथ है, तो अगर उसमें वेरिएशंस आती हैं माइनस टेन वन हंड्रेड्स में, तो ऊपर नीचे अगर हमारे पास वेरिएशन जो है वो कितनी आनी चाहिए, minus zero point ten percent, फिर तो उनका टारगेट उसकी एक रेंज जो है वो फिक्स है। अगर प्रोडक्ट इससे ऊपर या नीचे आता है तो वो फिर उसका लूज़ होने के चांसेस हैं। मज़ीद ये कहता है कि मैनेजर्स जो हैं इनको राइट थिंग्स जो हैं, राइट जो टारगेट्स हैं उनको चूज़ करना चाहिए, उनकी जिनकी वैल्यू जो है वो कस्टमर के लिए सुपीरियर हो और क्वालिटी भी जो है उनका एक पहली प्रायोरिटी पे हो। They must also continuously improve their system to reduce the variation to meet the target, और उन्हें अपना सिस्टम जो है वो टारगेट्स को मीट करने के लिए इम्प्रूव करना चाहिए कॉन्टीन्यूसली। जैसा कि नेक्स्ट हमें एक एम सी क्यूज़ इंपॉर्टेंट है, नाइनटीन एटीज़ में Motorola committed to the campaign called six sigma. एक मोटोरोला नाइनटीन एटीज़ में सिक्स सिग्मास के साथ कमिट हुआ और इसमें हमारे पास आ जाता है which is one way of saying reduce variation so much that the chance of producing defect is down to about three point four defect per million. यानी हमारे पास इसका थ्री पॉइंट फोर जो है वो तकरीबन मिलियंस के ऊपर डिफेक्ट आ सकता है और इसकी एक परफेक्ट परसेंटेज जो है वो भी दी गई है। फर्दर जो है टगुची ने एक ये ग्राफ जो है इसके थ्रू रिप्रेजेंट किया है। आ, कहता है लॉस इंक्रीज़ होता है फंक्शन ऑफ वेरिएशन, जैसे जैसे फंक्शन वेरिएशन जो है वो ज़्यादा होती जाती है लूजेज हमारे इंक्रीज़ हो रहे हैं। चेक दिस, अगर हमारे पास एक टारगेट था सिक्स का, ठीक है, और इसमें वेरिएशन आ रही है तो लूज़ हमारा जो है वो सिक्स पॉइंट वन पे चला जाएगा। सो so, ये चीज़ एम सी क्यूज़ में हमसे पूछी जा सकती है। TAGUCHI LOSS FUNCTION is equal to loss increases as a function of variation is increases. Further जो है डिमिंग की मैनेजमेंट फिलासफी आएगी, उसमें देखते हैं डिमिंग क्या कह रहा है। कहता है डिमिंग जो है was trained as statistician and work for Western Electrical. Western Electrical के लिए जो है वो काम कर रहा था।
डिमिंग जो था ये वेस्टर्न की एक इलेक्ट्रिकल कंपनी में काम कर रहा था उस वक्त, और ये स्टैटिकल क्वालिटी का कंट्रोल का टीचर था और ये पढ़ाता था नाइन्टीज़ ट्वेंटी से लेके पोनियरिंग इरा में, ठीक है, नाइनटीन ट्वेंटी से नाइनटीन थर्टी में। इंपॉर्टेंट फॉर एम सी क्यूज़, इसको हाईलाइट कर लें। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास आता है ये जो है वर्ल्ड वार टू में जो था क्वालिटी के कोर्सेज़ पढ़ा रहा था नेशनल वाइज, ठीक है। लेकिन जो इसका यूनाइटेड नेशन है, यूनाइटेड स्टेट है, उसने इसकी अपर मैनेजमेंट तक इस ये नहीं पहुंच सका, वहाँ पे उन्होंने इसकी कोई बात जो है वो उसको प्रॉपर वेटेज नहीं दी। तो इसको ना जापानीज़ ने ना तभी डिमिंग को इनवाइट किया स्टैटिकल quality control पढ़ाने के लिए अपने टॉप मैनेजर्स को। टॉप मैनेजर ने एगरली इससे लर्न करना चाहा और ट्वेंटी वन के एग्जीक्यूटिव ने कलेक्टिवली एट्टी परसेंट जो है ना इसको रिस्पॉन्स दिया और इनसे एगरली उन्होंने जो है वो लर्न किया। ये इसने एम्बेरस किया, यानी उनके मैसेज को, इनकी इंडस्ट्रीज़ को ट्रांसफ़र किया। नाइनटीन सेवेंटीज़ के मिड में जो है जापानीज़ प्रोडक्ट जो हैं वो एक्सीड कर गए वेस्टर्न मैन्युफैक्चर से। क्यों? क्योंकि उन्होंने डिमिंग की जो भी strategies थी उसको फॉलो किया। और इसका एक जो शाइन स्टूडेंट था जिसका नाम था अशिकावा, ये इसका स्टूडेंट था जिसने क्वालिटी जो है वो इसी से सीखी। और उसके बाद कहता है American did not listen Deming's as attentively as Japanese did and took as a prophet of quality. तो बेसिकली जापानीज़ जो हैं इसको क्या कहते थे डिमिंग को, उसको ये कहते थे कि ये प्रॉफिट है क्वालिटी का। तो यहाँ पे यानी कि वेस्टर्न जो हैं वो उस लेवल पे उनका काम नहीं था, उनकी प्रोडक्शन नहीं थी जितनी ज़्यादा प्रोडक्शन फिर जापानीज़ की हो गई। सो बेसिकली हमने ये कोर्स वैसे भी जापानीज़ से ही उधार लिया है। So here next we have to move the Taguchi की quality LOSS FUNCTION जो है उस पर उस पर बात करते हैं फर्दर। तो फर्दर जो है quality LOSS FUNCTION में कहता है टगुची कहता है कि इसका जितना ज़्यादा फंक्शन फाइनेंशियल जो है ना, मतलब आपकी जो भी आपकी प्रोडक्ट है टारगेट, उसकी परफॉर्मेंस जितनी बिलो जाएगी उतना ज़्यादा कस्टमर की डिससेटिस्फेक्शन ज़्यादा होगी और इससे क्या होगा, फाइनेंशियल कस्टमर को उतना ही ज़्यादा यानी क्वालिटी में लॉस आएगा प्रोड्यूसर के पास। और फर्दर ये इसमें से करना है हमने कि quality LOSS FUNCTION अलो करता है फाइनेंशियल डिसीजन लेना, ताकि अगर हमारे पास क्वालिटी लूज़ आ रही है, इस फंक्शन को यूटिलाइज़ करते हुए इस टूल को हम क्या कर सकते हैं, हम जो हैं फर्दर डिज़ाइन करेंगे इस स्टेज पे टारगेट परफॉर्मेंस हमारी क्या होगी और उसकी कितनी कॉस्ट होगी। हम प्रोडक्ट की कॉस्ट से लेके उसकी टारगेट परफॉर्मेंस तक ईच एंड एवरीथिंग को इस चीज़ को quality LOSS FUNCTION को मद्देनज़र रखते हुए उसको हम टारगेट करेंगे, उसकी परफॉर्मेंस को बेटर करेंगे। फर्दर अगर हम इसको कंटिन्यू करते हैं तो कहता है कि quality through robust methodology design है। इसमें क्या किया, इसमें गुची ने एम्फसाइज़ किया रिबस्ट डिज़ाइन के ऊपर, ना कि इंस्पेक्शन के थ्रू। इसने हमें तीन स्टेजेस दी, इसको तीन फर्दर स्टेजेस में डिवाइड किया। पहला यह कि सिस्टम डिज़ाइन, इसमें क्रिएटिंग और वर्किंग प्रोटोटाइप जो है वो शामिल थी।
दूसरा पैरामीटर डिज़ाइन दिया, तीसरा टॉलरेंस डिज़ाइन दिया। पैरामीटर डिज़ाइन में इन्वॉल्व था experiment to find the factor influence product performance most. वो तमाम पैरामीटर्स को हमने मेज़र करना होता था और वो तमाम पैरामीटर्स इसमें इन्वॉल्व थे जो कि प्रोडक्ट की परफॉर्मेंस जो है बेहतर बनाने में इन्फ्लुएंस करें, असरअंदाज हों, ठीक है। टॉलरेंस डिज़ाइन में ये चीज़ इन्वॉल्व थी कि किस हद तक लिमिट्स जो हैं वो क्या लिमिट है हमारी बर्दाश्त करने की, टॉलरेंस करने की, क्रिटिकल फैक्टर्स को लूज़र टॉलरेंस कितनी होगी, किस हद तक हम नुकसान उठा सकते हैं। So this is called the three stages of robust by Taguchi. और इन तीन स्टेजेस को यूज़ करते हुए डिज़ाइनर जो भी ये एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे उसमें से ये अलो करता था ये डिज़ाइनर को कि कौन सा फैक्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है, किस चीज़ को हम इग्नोर कर सकते हैं, किस चीज़ को हम बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते। फर्दर जो है इसमें एग्जांपल दी गई है जो कि मैंने पहले भी ऊपर डिस्कस की थी। इसमें कि एक एग्जांपल है, ईजियर एग्जांपल कि कुकीज़ बना रहे हैं हम, उसके रॉ इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे पास और उसमें हमें क्या चाहिए, कितनी अमाउंट में फ्लोर चाहिए, कितनी नंबर ऑफ़ एग्स चाहिए, टेम्परेचर चाहिए, बटर चाहिए, अवन चाहिए, बेकिंग मटेरियल चाहिए। तो अगर इसमें हमारे पास जो है टगुची कहता है कि अगर इसकी मेथडोलॉजीज़ को हम यूज़ करते हैं, उस एक्सपेरिमेंट को सेट करते हैं, तो अगर हमारे पास आ, मतलब टेम्परेचर हाई लो हो जाता है या उसकी कुकिंग की टाइम की रेंज जो है वो कम ऊपर नीचे हो जाती है या एग्स की तादाद ऊपर नीचे हो जाती है, तो हमारे पास वो मटेरियल वो क्वालिटी नहीं आएगी। तो अगर हम इन चीज़ों को मेज़र करते हैं एक स्टैटिकल रेंज में, इनका एक एनालिसिस करके, तो हमारे पास क्वालिटी प्रोडक्ट जो है वो बनेगी और आ, हमारी जो भी कंपनी है या ब्रांड है वो लूज़ में नहीं जाएगी। Thank you so much for watching this video. Do subscribe my YouTube channel for more updates.